हेलो स्टूरेंट्स बिटा जो किसी की पदार्त की बिर्थी रोधखता है तिया उस पर अपने चर्चा चल लही थी तो मैंने बताय किसी पदार्त की पिर्थी रोधा किस्ता पीर दिश्री जाती है रोटी उक्वल रो 1 plus Alpha r ΔT यहां पर alpha r को हम ताप यह पिरती रोदकता गुनान कहते है डेल्टा T आपका तापमान में परिवर्दता नहीं जैसे यह पर तापमान में परिवर्दता है क्या आप T-0T तो अब हम इसके लिए चर्चा चालक कुछालक अर्चालक इन्हें सब के लिए इसकी चर्चा करते हैं तो पहले हम करते हैं इस चर्चा चालक के लिए जालक के लिए तो बटा हमाने पता कि चालक के लिए से जो एलफा हमने ताप यह प्रित्र गुनांग पड़ाता ना वही एलफा यहां पर है ठीक बस वही वैली यहां पर होगी बस लिखने को हमने एलफा लेख दिया वैलू वही इसे में तो मैं पता है कि चालक के लिए जो पॉजिटिव ही होगी तो चालक के लिए जो आलफा आर वो कैसा पॉजिटिव है तो बच्छो रो टी की जगो यह पॉजिटिव यह बढ़ी रहा है तो यह जो वैल्लिव यह पॉजिटिव होगी और जब या यव ये वैलियो हमेशा एक से बड़ी होगी तो बटा ये वैलियो क्या होगे आपकी इस से बड़ी होगी तो हम क्या कह सकते हैं कि रो टी हमेशा बड़ी हो किसे रो नोट से तो चालक के लिए टी डिगरी सेलसे स्टाप पर जो पिड़ती रोदगता है उसका मान क्या होगा हमेशा बढ़ा होगा किसे जीरो डिगरी सेलसे स्टाप पर जो पिड़ती रोदगता उसके मान से टी डिगरी सेलसे स्टाप पर पिड़ती रोदगता का मान हमेशा 0 degree Celsius अब प्रति रोगता उससे बड़ा होगा किसके लिए बच्छो चालक के लिए तो हम कह सकते हैं कि चालक के ताप में विर्दी करने पर प्रति रोगता हमान बढ़ता है अब बच्छो एक्चुल में यह देखा गया कि यह प्रति रोगता हूं चालक के लिए अगर ह अगर मैंने 223 केलिवन से लगवक 500 केलविन तक को अगर मैं ताप मा Бढ़ता हूं तो पिर्ति रोगता कुछ रेख ही रूप से बढ़ती है समाले इदर आपकी रो है इदर का टेमप्रिट्रचर टी है तो पिर्ति-रोगता रेख ही रूप सबूव एक बैद जबिए जबकि जो कम ताप और 232 से कैल्विस एक लिए बढ़ते तो अगर आप छीपतल प्रतिता कि लीए और सोन आपया। के लिए आने में कम जोपती दोनों आप खर है तो बटाइए दो दोनों गराब बना क्याने यह तो है 233 से 500 कल्विन और यह निम्न ताप पर देखो बुख में यह वाला दिया हुआ इसलिए यह वाला भूर में जाना है निम्न ताप पर तो निम्न ताप पर पिठती दो रखता कैसे बढ़ती है रेखी रूप से बढ़ती है और उच ताप के लिए वाद करता हूं तो जैसे आपको पता है कि कुचालक के लिए यह और अर्धिचालक दोनों के लिए अलफा नेगेटिव होता तो यहां पर मैं केसा कि लिए अलफा क्या होँ अच्छो नेगेटिव होगा जब आपको पता किसी भी पदारत का टी डिग्री से से प्रापल पिरते होगता है तो इसके नेगट होने से यह वाली टर्म क्या होगी नेगट होगी तो तो एक मेंसे यहां हमेशा क्या होगी इस वाल टर्म की एक से चोटी होगी और जब यहां पर क्या होगी बच्छो घटेगी तो अर्दचालक का ताप बढ़ाने के साथ साथ क्या होता प्रती रोदखता कम होता है सब्सक्राइब कुछालक की बात कर रहे हैं ठीक कुछालक की पिर्थी रोदक्ता क्या होती है ताब बढ़ाने के साथ घठती हुई जाती है अब यह वैसे थोड़ा बद जाने जाए ठीक जरूरी नहीं है किसी टीडेगरी सेल से स्थाप पर कुछालक की पिर्थी रखता का जो फॉर्मला होता ना थोड़ा सा वो कुछाला या अर्धिचाला दोनों के लिए सेम ही होता है यह कुछ ऐसा होता रो नौट एकी पॉबर ईजी डवाइड़ वाइट टू के बीटी ठीक है यहां पर जो एजी है इससे बोलते विटा वर्जित उर्जा अंत्रा थ आद में इसके काम आएगा के भी को बोल जोन नहीं आता हैं टी ताप माट टीडिरी सेलसिस्ता पर पर पिरतित रखता को चालक का अचली फॉर्मला यह हैं बट इसी फॉर्मला बनाए आपको इतना कंफिज नहीं हो ना इसी से यह बनाया है मैंने ठीक है तो बस थोड़ा होगे कि लिए अलफा थारा कषनार और में ऐसाओ्बाद Safari और सब्सक्रिंदा कीक होगो यह हैं ट्51 को यह तो आपके यहां पर कि कम विट्युतिर दखता जो कमोथी और चालक की रो नोट एकी पावर माइनिस एक्स ग्राप बने किसा और कि आपके वीच सब्सक्राइब बनाओ किसके लिए अर्ध चालक के लिए तो वो ग्राप क्या वगका चरगाता है कि रूप तरीक से कम होता हुआ जाए ठीक है आप थोड़ा ग्राप सही बनालना लो मैं बनाए तो यहां पर तो बिच्छो लो जर्मिनियम के लिए इस तरह का होगा है ना कोकि सिलिकॉन भी का अंशलाओ और जर्मिनियम भी क्या अर्चला तो इनकी लिए गरांप इस तरह का ओडांए टीडिये होगा हम चर्चा करते हैं मिसर दातो के लिए А言 standalone जो आपकी मिसर दातु है मिसर दातु के लिए ंदिक इसक्रेजों आपकी मिसर दातु आलोई जिने हम बोलते हैं आपको बता है उन exponent vice जिरू बहुत है तो अरमा Americas पदार्तों के लिए बात हो तो रोटी एकवल क्या आपका रो नोट वन प्लस एलफा आर डेल्टा टी तो बच्छो यह वैलू जो है प्रॉक्सिमेट हमेशा क्या रहेगी जीरो रहेगी जीरो तो जीरो के साथ मल्टिपलाई करें तो जीरो आएगी तो जब यह वैली जीरो ह च Peak और तुधर टीडरी सेलसे स्ताप पर वही होगी जीरो क्या होगी तो आप के साथ चेंज यह ओगी उस लिए इसलिए इसलिए इन पदार्तों की तौत ताप च्छेंज नहीं हो रहेए इस हम क्या गरते बच्चों जो आपकी इस्टेंडर कोईल है जो मानक उपकन है उनकी जो कुंडलिया है वो मिस्र दातू की बहुत ध्यान रखना की मिस्र दातू जैसे नाइक्रोम हो गई इनके लिए एलफा कमान क्या अत्यां पर लगवक्त जीरो है तो इन पदार्तों की प्रत्रोम कोई प्रवाब नहीं पड़ता है इसलिए जो इस्टेंडर कोईल होती है मानक प्रत्रोम तार होते हैं उन्हें बनाने के लिए इनका उप्योग करते हैं तो बच्चों अगार हम उच्छता पर दो कम ताप पर तो कोई नहीं हूँ अगर ताप बहुत जड़ाएं तो इन पदार तो प्रतितरोम को साथ इस तरह चेंज हो भी जाती है वह कवी अच्छता पर पर प्रतितरोम क्तर अधिक गराभ ऐसा यह है ऊच्छता पर इसकी के लिए मश्र दाद्य वह कर ठीजिए थोड़ा सा यह सारकून नोट का लेना आगे बठी ऐसे मैं कुषट शेकर आपको सबीटार आयरे आपकते इसे हम लेते हैं लोगे विसम संदो क्टर्ण के आर रिंटार की तार के नो प्रत्रोंट हीमांक का मतलब इक जीडरो डेगरी सैल्सीजासे ठीजरें हो더ड़ो देजा सेर्फ जीडरो पर जम जहूंत तो तार का प्रत्रोंट किना थिया हुआ पांच हो में अशुआ था पर सबिसारा है किटना वापांच हो जो करें सो डिगरी सेलसीस तौकीटना आया तो कितना है Our prior эпetownJa है अंजी उस इसी जगेये रख दिए जया जिसका ताफ फोदिया हमने तो उस लेटीन है प्रित्रोथ पाया पाँच पाइए पाँचपॉस्ट् साथ 905 तो उसमक का ताप क्या होगा तो जिसमें उसको डवबवया गया उस जगunya को उसका ताप क्या है आपको बताना नो बच्छो व क्या भihnृ ओ डिया जीरो डीगरी सेरलेस्ट मेंता ह Canon प्रतुरोज प्रूम्त प्रूत किना दिया बेटों मैं फ़़ी किना यह आपको निकालना कि п 삖 पि की डिग्री सैल्सिस पर प्रूद आपको कित ना ठीक है और आपको यह ताप पूछा तो इसमें क्या है अब जो रिलेक्शन एक बार में इस वर इसके लिशन लगा हुआ होगा आग होता आर्टी टू क्या होता मैंने का था जनल को जरूर नहीं है कि जीरो डेगरी सेल्सियस की जो किसी पर ताप के लिए किसी टीटू डेगरी सेल्सियस ताप पर प्रत्रोद क्या होगा आर्टी टू बराबर आर्टी वन प्लस एल्फा डेल्टा ती तो यहां पर अगर मैं बात इसकर इसके करूं तो यहां पर आर्टी टू में सो डेगरी सेल्सियस टीवन ले लिए जिरो डेगरी सेल्सियस वन प तो आपने पांच ओम रख दी हैं पर वन प्लस एल्फा की वैलिव बच्छों में पता नहीं है तो एल्फा ही तो हमें निकालना है तो 100-0-100 एल्फा इसको इसको भाग दे दिया जब भाग देने पर यह वैलिव आगई बच्छों एकवल टू वन प्लस सो एल्फा तो बच्छों सौने पर एल्फा कितने आगई यह आगई अब हमें यहां से एल्फा पता चल गया अब हमें बता है किसी टीटू टीडेगरी सेल्सिता प्रितुर्व गया हो तो आर्टी ओर आर्टीवं प्लस वन प्लस एल्फा डेल्टती अब मझे जीरो डीटरी सेल्सित पर प्रितुर्व पता ना थीगिन कालने तो अब मुझे ऐल्फा पता चल लगये न तो इसमें रहिता हुए आर्टीटू मत आयर्टीजंद यो मंझे निकालना है टी टोड़ी केसे आप प्रतोर किना पाच होव वन प्लस ऐलफा-टी तो आपने शॉल किया तो सॉल को मेल्फ एलफाग वेल्पर दी आपने ये वाली जो हम एल्फाग वेली पुट कि सॉल करने बड़ टीगी वाली तो 345.65 degree Celsius इस तरीके से यह वाला question आपका solve होगा बच्चों ठीक है आगे बच्चों हम निमरिकल लेते हैं जैसे आपके notes का ही numerical ले लेते हम बच्चों ठीक है अब हम पिरत्रोद पर बेज कुछ numerical करते हैं से notes में अब लेता है तो जैसे चलो निमरिकल बाद में करें आगे टोबिक टोबिक लिए पहले निमरिकल बाद में करते रहेंगे तो अगला टोबिक हम लेते चालक तो चालक्त चालक्त क्या होता उत्रटो इंगलिस मेंसे बोलते हैं aired कंड़क्टेंस कर लबब पिटिरोध कर जो उल्टा ना पिर्टिरोध क्यों भी इत में टीरısı के वी य डिकरम को चालक्त जो्के तो आप सकते हो कि चालक्त क्या उत चालipt तिरोध के वियत्करम को चालक्त कहते हैं इसे बच्चों हम इसे कैपिटल जी से प्रेधर सित किया था बच्चों ए प्रेधर सित किया जाता है थे कैपिटल जी से हम प्रत्रसित करतें इसको और कैपिटल जी एक्वल टूट गया बच्छो आपको वन अपॉन आप प्रित्रोथ का जो वीट क्रम है यहीं आपका चालक्त कराएगा ठीक है जी एक्वल टूट बन अपॉन आर अगर मैं इसके मात्रक की बात करो बच्छो इसका मात्रक है एक बटे ओम तो क्या गया है एक बटे ओम इनवर्स ओम इनवर्स का उल्ड़ा लेख दो एम एच ओम हो ठीक है और इसका दूसरा नाम सी मैंने बोलते हैं या सी मैं क्लियर एक होती वाज़े चालक्ता इसमें पहले बाता चालक्ता और मैं संबंध में निकाल चुका हूँ आपको एक क्वेस्टन हम ले थे बहुत अच्छा क्वेस्टन है कि आपको किनी दो चालक्ता पदार्तों के लिए आपको वी और आई के बीच में गराप दिया हुआ है कि किसी चाद दो चालक पदारत है एक चालक पदारत के लिए वी और आई के बीच में ग्राप इस तरह का आता है और एक चालक पदारत के लिए वी और आई के बीच में ग्राप इस तरह का आता है कि यह ग्राफ यह हो गया एक ग्राफ यह हो गया मैं कि यह है चालक पदार्थ वन के लिए ग्राफ यह चालक पदार्थ दो के लिए ग्राफ यह ग्राफ चालक पदार्थ का टीवन ताप पर और यह है चालक पदार्थ का टीटू ताप पर इसका प्रत्रोद आपका आरवन है इसका प्रत्रो आपका R2 है यह एंगल आपको बच्छोट थीटा 2 है यह एंगल आपका थीटा what है एक लिर तो टीवन यहाद इसे किसका टाब फाहे वत है तो आपसे diya तो यहाद कि इनए तो छालग पदारत है जहने लिए ठीक है और वी आज़ी में गराफ इसाई डीक है तो किसका पर्तूद जाप जाया जा दोना एक ऊज़ा की पदारत अपॐने ऊंजाने थिए तहीं था है तो आनलों पदारत के वर फूंद सिन ज्राब ज्यादा है तो अभ आपको बता बच्चो वी और आई के मद्ज़ ग्राफ होता जिसे मैं आप कर लेते हैं कि अब आप वी और आई के मद्जें से ग्राफ है ये वाला अगर मैं इसा घ्राफ की ढाल देखूं कि कि ये अगल को वे सर्लुक्त डाल नहीं होती है यहां पर विटा एक्ष दिसामें तो वी वाइद समय क्या आपका वी एक्ष दिसामें क्या आपकी आई और यहां पर जो आर है पिर तो वो क्या होगा एम के बराबर तो यहां पर मैं करना एम एक वल्ट कया होगा और यहां को वोनते हैं ढाल स्लूप तो एम को वोलते असलोब ढाल आर तो यह किसके बराबर बोटी आपके टैन ठीटा अब तो तो इसका मैनलभ यह हो गई और 10 ठीटा हो गई है तो जिसकी तो यहाँ पर मैं बहूं गहाँ कि आर बढर क्या हो यह 9ए गलिया और 10 ठीटा समानुपाती होता वक् transitions टीटा की जितना बड़ा ठीटा होता उतना है 100 ह gene होता है तो मैं उलाओ का आर समानूपाद को है तो अब यहाँ पर आपको जो बन जी जाएं इस तरीके के बच्यों कि एक खूरह यह वी है ये आपका आई है एक गड़ाब आपको यह दिया हुआ एक आपको यहने से तो जिसका फीट बड़ा होगा बच्चों क्योंगी जो फिरतोぎा वह फिरतरोद होगा पदार्टू का पिरत्रोद छोटा होगा अब आपको बताए तो आरवन बढ़ा है अगर ताप बढ़ाने पिरत्रोद बढ़ता है तो मैं क्या क्या बलूगा कि जो टीवन की जो वैली है वो क्या होगी वह बढ़े हो किसे टीटू से क्योंकि ताप बढ़ाने पिरत्रोद हमेशा बढ़ता है तो इसलिए जिसका पिरत्रोद जादा होगा उसका ताप जादा होगा तो टीवन बढ़ा हो किसे टीटू से इस तरीके से में आप करे सकता हूं कि T1 greater than T2 clear T1 बड़ा होगा T2 छोटा होगा कि लिए बच्चो अब चलो एक question में all लेता हूं इस तरह का आप उसको भी देखो कि माली ये graph की पर ही based question लेता बच्चो कि इधर y axis के along आई है और x axis के along आपका भी है वही एक ही पदारत है उसके एक ही चालक पदारत है जिसके अलग अलग ताप पर दो graph कीचे हुए ठीक है ये चालक चलो वन इसको मैंने वन दे दिया इस चालक ती दे दिया इसका ताप T1 है इसका ताप T2 है कोई बात लिए चाल 1 है और यह एंगल आपका ठीटा 2 है तो इसका प्रित्रोद में किराव आर वन है इसका प्रित्रोद अधिक होगा किसका ताप अधिक होगा तो बच्चों पहले खुद सॉल्व करने कोर्स करें इसको पहुझ करके जो भी है फिर बाद में आप इसका सॉलूशन देगे खु इसका कर सकते हैं पहले खुद करें प्रियास फिर देखें इसको चलो करते बच्चों तो यहां से अगर हम देखें द्यान से तो आपका जो ग्राफ है आई और वी को सरल लेखा है मैस सरल लेखा ग्राफ हम जानते हैं यह क्वोल्ड ही होता ? तो यहां पर वन वाई आर गुना में वी हो जाएगा तो आई एक्वल टू आपका क्या हो गया वी वाई आर तो इस वन वाई आर को ही हम क्या बोलते बच्चो सिलोप कि धाल किसे दरसाते हैं गारें जो आफका यह वन वाई आर है इस वन वाई आर कुझ अगर त्यृँट होती है और आवटाज। अहां पर कह सकते हैं इसलमानुपाद है थीटा के तो इस ग्राफ से आप कह देख रहे हो इस घ्याफ थीटा वन है बढ़ा एक से थीटा तूसका तीटा भंगा ц Picard रॉकंशत रुए तो जिसका ठीटा वड़ा उसका यह कए होगा तो आरटु तो पच्छो आर बनं शोटा होगा और आरटू आपका बड़ा होगा इस तरीके से आप के सकते हो कि जो यहां पर जो पिरतिरोध है है वो किसका चोटा किसका बड़ा रर्वन का प्रित्रोद किया है ईक चोटा होगा है रर्वन चोटा है किसे टू आप fart से डिया के बton तो यह तरीके से बच्चों आपका यह कंपलीट हो गया ओर ऀप content तो से यहां तक कि आप यसंवी चीज़े नोट कीजी पंद Всёordon लेस्ट और अरट वाप का चलो तो अब जिसका प्रित्रोद छोटा होता उसका था यू अगरा आप कर शक्या बढ़ाने किस प्रतिनु बढ़ता है तो भिल्एर और धित्रौद काम है उसका ताब्स का मूत क्तल होगा इस तरीके से आप यह वाला क्वेसे सोल कर सकते हो और चो क्लिए तो नेक्स अब मलेते हैं कि कारवन पिरतीरोद का पिरतीरोद मांगा थो परृह नेक्स ठापिए वह चल कि मान ग्यात करना कैसे मान लिए अब को एक कारवन का मतलब अब हम ने अलग-अलग तार काइड दिये अब अब इस तार का पिरत्रोद कितना है, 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 इस तार का पिरत्र और आपके नोखेते हैं और आपका कार्वन कि अपश्ची में टृतिस्तों प्रिंट होई है जो फॉति था है गता यहां और उस कारवन की परत के ऊपर कुछ रंगीन पत्टिया बनायते बच्चों इस तरीके से अब जैसे तीन भी हो जाती है और चार भी पत्टिया होती है इस तरीके से कहा रहते हैं यह कलड रंगीन पत्टिया यहां पर बना देते हैं ठीक है, अब जो हमने रंगीन पत्या बनाई, इन रंगीन पत्यों की साहता से, हम इस कारवन पिर्तिरोद का पिर्तिरोद ग्याद करते हैं, ठीक है, तो आपको समझ में आगया होगा, कि जैसे यह कुछ तार है, तो इस तार को पर बिच्टे डिए मैंने क्या किया, एक कारव पत्ति यह हो गई एक रंगीन पत्ति यह हो गई और एक रंगीन पत्ति पत्ति यह हो गई तो इस तरह से हमने इस कारवन प्रत्त को पर इस तरह से रंगीन पत्तिया बना रखी है ठीक है, अब इन रंगीन पट्टियों और एक कोड, एक तरीका होगा, एक कोड होगा, इन रंगीन पट्टियों को देखकर और एक कोड की सायता से, ठीक है, हम क्या करेंगे, इस कारवन पिरत्रोद का पिरत्रोद मान ग्याद कर लेंगे, तो बच्चों वो कोड क्या है, वो क B-R-O-Y, B-B-R-O-Y, Great Britain, B-B-R-O-Y, Great Britain, Very Good Wife, ठीक है, B-B-R-O-Y, Great Britain, Very Good Wife, यह वो कोड हैं, जिसकी सहायता से, बच्चो हम क्या करेंगे, इस कारवन पिर्तरोद का पिर्तरोद ज्यात करेंगे, ठीक बच्चो, जहां तक देखो आप, यह वो कोड हैं, जिसकी सहायता से हम क्या करेंगे, यह याद रखेंगे, तो कोड आप देखन बच्चों करने का एक तरीका है, ठीक है, तो हम बच्चों उस तरीके की डिसकुस्टन कर लेते हैं, तो जैसे अच्छों आपके नोट्स के कोड लिए दिखाए तो बच्चों देखो, यह वो तरीका है, ठीक है, यह आपका सबसे पहले आपका सीरेल नंबर है, 12345678910, उसक ग्रेट ब्रिटेन, वेरी गोड़ वाइब, अब इनके संगत पर रंग है, बी का मतला होता है, बलेक, बलेक को कहले लिए अमने काला, बीक मतला ब्राउन, ब्राउन को मतला भूरा, आर को मतला रेड, रेड को मतला लाल, ओरेंज, नारंगी, येल्लो, पीला, ग्रीन, हरा, ब्ल्यू, निला, वॉयलेट, बैंगनी, ठीक बच्चो, ग्रे, सलेटिया, दूसर और वाइट, वाइफ, वाइट और सफेद, ठीक है, अभी बैस ये देखना, इनको हम बाद, इनके मत देखो भी ये, तो बच्चो, अब इनके अंक देते हैं, ठीक है, ये आप कोड हो गय आप के साब सेट चलते हैं, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, ये अंक हो गए बच्चो, अंक के बाद, हमेने गुनांक, वही गुनांक मलत, जो अंक वो टैंकी पावर मों लेख देने, टैंकी पावर जीरो, टैंकी पावर वन, टैंकी पावर पावर फाइब, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, ठीक, अभी इन्हें मत देखवा आप, इसके बाद सहता, देखो बच्चो, अब हम चलो बताइता हूँ, इसके दावा साथ, हम दो कलर और लेते हैं, दो रंग और लेते हैं, गोल्ड और सिल्वर, ठीक है, गोल्ड और सिल्व बच्चो, जो गोल्ड है, गोल्ड की सहता प्लस माइनस पाँच परसेंट होती है, और सिल्वर के लिए सहता होती है, आपकी प्लस माइनस टैन परसेंट, अगर गोल्ड और सिल्वर के लाबा कोई और रंग आपको दिया हुआ हो, या कोई भी नहीं दिया हुआ हो, दिया ह प्रभी बना लेनी हैं एक अच्छे तभीके से यहाज रहने हैं का swear कि ट्यान रखने हैं और िानि के लिए कौन once करेंगे और इनका प्रित्रोत कैसे ग्यात किया जाएगा इसे हम कराएंगे आपको नेक्स्ट वीडियों सौल करना तो आज की क्लास हम यहीं पर सभाप करते हो के थेंक्यू बाइब बच्चों